युगऋषि की सूक्ष्मीकरण साधना का Audio तीन। कलंक कालिमा धुल सके। समस्या भावनात्मक है। मनुष्य ने दुर्गति अपनाई और दुर्गति न्योत बुलाई है। इसके लिए परिमार्जन प्रयत्न ऐसे चाहिए कि जो प्रत्यक्ष रूप से लोक मानस का परिष्कार कर सकने वाले सत्प्रवृत्ति संवर्धन प्रयासों को अग्रगामी बना सकें, साथ ही अदृश्य जगत से देवत्व की शक्तियों की अनुकंपाएं भी अर्जित कर सकें। द्रौपदी की पुकार पर भगवान दौड़े आए थे। प्रहलाद तक रुदन भगवान तक पहुंचा था। सशक्त आत्माओं का दबाव भगवान को भी बाधित कर सकता है। शबरी को दर्शन देने और यश बढ़ाने के लिए स्वयं ही भगवान पहुंचे थे। उदाहरणों में भक्ति पात्रता ही सब कुछ थी, उसी में दैवी अनुकंपा उत्पन्न करने की क्षमता होती है। प्रस्तुत एकांतवास के नाम से समझा गया कदम वस्तुतः ऐसी विशिष्ट तपश्चर्या का एक स्वरूप है जो रिद्धि सिद्धियों की प्राप्ति के लिए उल्टे प्रवाह को उलटकर सीधा करने के लिए उठाया गया है। प्रचंड सूक्ष्म शक्ति का जागरण, विशेष समय, विशेष दायित्व। युग परिवर्तन की यह ऐतिहासिक बेला है। इन 20 वर्षों में हमें जमकर काम करने की ड्यूटी सौंपी गई है। सन 1980 से लेकर अब तक के चार वर्षों में जो काम हुआ है वह पिछले 30 वर्षों की तुलना में कहीं अधिक है। समय की आवश्यकता के अनुरूप तत्परता बरती गई है और खपत को ध्यान में रखते हुए तद अनुरूप शक्ति उपार्जित की गई है। ये वर्ष कितनी जागरूकता, तन्मयता, एकाग्रता और पुरुषार्थ की चरम सीमा तक पहुंचकर व्यतीत करने पड़े हैं, उनका उल्लेख उचित न होगा, क्योंकि इस तत्परता का प्रतिफल 2400 प्रज्ञापीठों और 7500 प्रज्ञा संस्थानों के निर्माण के अतिरिक्त और कुछ प्रत्यक्ष दृष्टिगोचर नहीं होता। एक कड़ी हर दिन एक फोल्डर लिखने की इसमें और जोड़ी जा सकती है। शेष सब कुछ परोक्ष है। परोक्ष का प्रत्यक्ष लेखा जोखा किस प्रकार संभव हो? वे लिखते हैं कि विशेष समय में उन्हें विशेष ड्यूटी सौंपी गई है। ड्यूटी सौंपने वाली कौन है? इस संदर्भ में थियोसोफिकल सोसाइटी के विद्वानों का मानना है कि ऋषि तंत्र कुछ भी करने में समर्थ होता है, किंतु जब तक निर्देश नहीं मिलता वे अपने आप कुछ नहीं करते। स्पष्ट रूप से उन्हें निर्देश देने वाली सत्ता विश्व नियंता स्तर की हो सकती है। युगऋषि ने अपनी वसीयत और विरासत तथा प्रज्ञोपनिषद में इस संदर्भ में संकेत किए हैं। निर्देश मिलने पर उनका पुरुषार्थ किस स्तर का होता है, यह भी झलक उनके लेखन में पाई जा सकती है। युगऋषि के लेखन तथा उनके प्रभाव से कुछ ही वर्षों में हजारों पीठों, प्रज्ञा संस्थानों के निर्माण को लोग इतिहास की अद्भुत घटना कहते हैं, किंतु वे किए गए दिव्य पुरुषार्थ का एक छोटा सा प्रत्यक्ष अंश भर है। सामान्य रूप से वे भी अपने कार्यों की उपमा समुद्र में तैरने वाले उन ग्लेशियरों, हिमखंडों से करते हैं जिनका केवल एक बटा दस भाग प्रत्यक्ष दिखाई देता है और शेष नौ बटा दस भाग पानी में डूबा हुआ अप्रत्यक्ष रहता है। युग संधि की बेला में अभी सोलह वर्ष और रह जाते हैं। इस अवधि में गतिचक्र और भी तेजी से भ्रमण करेगा। एक ओर उसकी गति बढ़ानी होगी, दूसरी ओर रोकने, विनाश को रोकने और विकास को बढ़ाने की आवश्यकता पड़ेगी। दोनों ही गतियां इन दिनों मंथर हैं। इस हिसाब से सन 2000 तक उस लक्ष्य की उपलब्धि न हो सकेगी जो अभिष्ट है। इसलिए सृष्टि के प्रयास चक्र निश्चित रूप से तीव्र होंगे। उसमें हमारी भी गिद्ध गिलहरी जैसी भूमिका है। काम कौन, कब, क्या, किस प्रकार करे, यह बात आगे की है। प्रश्न जिम्मेदारी का है। युद्ध काल में जो जिम्मेदारी सेनापति की होती है, वही खाना पकाने वाले की भी। आपत्ति काल में उपेक्षा कोई भी नहीं बरत सकता। इस अवधि में एक साथ कई मोर्चों पर एक साथ लड़ाई लड़नी होगी। समय ऐसे भी आते हैं जब खेत की फसल काटना, जानवरों को चारा लाना, बीमार लड़के का इलाज कराना, मुकदमे की तारीख पर हाजिर होना, घर आए मेहमान का स्वागत करना जैसे कई काम एक ही आदमी को एक ही समय में करने होते हैं। युद्ध काल में तो यह बहुमुखी चिंतन एवं उत्तरदायित्व और भी अधिक सघन अथवा विरल हो जाता है। किस मोर्चे पर कितने सैनिक भेजना, जो लड़ रहे हैं उनके लिए गोला बारूद कम न पड़ने देना, रसद का प्रबंध करना, अस्पताल का दुरुस्त होना, मरे हुए सैनिकों को ठिकाने लगाना, अगले मोर्चे के लिए खाइयां खोदना जैसे काम बहुमुखी होते हैं। सभी पर समान ध्यान देना होता है। एक में भी चूक होने से बात बिगड़ जाती है, करा धारा सब चौपट हो जाता है। स्थूल की सीमा। हमें अपनी प्रवृत्तियां बहुमुखी बढ़ाने के लिए कहा गया है। इसमें सबसे बड़ी कठिनाई स्थूल शरीर का सीमा बंधन है। यह सीमित है, सीमित क्षेत्र में ही काम कर सकता है, सीमित ही वजन उठा सकता है। काम असीम क्षेत्र से संबंधित हैं और ऐसे हैं जिनमें एक साथ कितनों से ही वास्ता पड़ना चाहिए। यह कैसे बने, इसके लिए एक तरीका यह है कि स्थूल शरीर को बिल्कुल ही छोड़ दिया जाए और जो करना है उसे एक तरह या अनेक सूक्ष्म शरीरों से संपन्न करते रहा जाए। निर्देशक को यदि यही उचित लगेगा तो उसे निपटाने में पल भर की भी देरी नहीं लगेगी। स्थूल शरीरों का एक झंझट है कि उनके साथ कर्म फल के भोग विधान जुड़ जाते हैं। यदि लेन देन बाकी रहे तो अगले जन्म तक वह भार लदा चला जाता है और फिर खींचतान करता है। ऐसी दशा में उसके भोग भुगतते हुए जाने में निश्चिंतता रहती है। रामकृष्ण परमहंस ने आशीर्वाद वरदान बहुत दिए थे। उपार्जित पुण्य भंडार कम था। हिसाब चुकाने के लिए गले का कैंसर बुलाया गया। बेबाकी तब हुई। आद्य शंकराचार्य को भी भगंदर का फोड़ा ही जान लेकर गया था। महात्मा नारायण स्वामी को भी ऐसा ही रोग सहना पड़ा। गुरु गोलवलकर कैंसर से पीड़ित होकर स्वर्गवासी हुए। ऐसे ही अन्य उदाहरण भी हैं जिन्हें पुण्यात्माओं को अंतिम समय तक व्यथापूर्वक बिताना पड़ा। इसमें उनके पापों का दंड कारण नहीं होता, वह पुण्य व्यतिरेक की भरपाई करना होता है। वे कईयों को कष्ट अपने ऊपर ले लेते हैं, बीच में चुका सके तो ठीक, अन्यथा अंतिम समय हिसाब किताब बराबर करते हैं ताकि आगे के लिए कोई झंझट शेष न रहे और जीवन मुक्ति की स्थिति बनी रहने में पीछे का कोई कर्म फल व्यवधान न उत्पन्न करे। सूक्ष्मीकरण की विशिष्ट साधना।
मूल प्रश्न जीवन सत्ता के सूक्ष्मीकरण का है। सूक्ष्म व्यापक होता है, बहुमुखी भी। एक ही समय में कई जगह काम कर सकता है, जबकि स्थूल के लिए एक स्थान एक सीमा के बंधन है। स्थूल शरीरधारी अपने भाग दौड़ क्षेत्र में काम करेगा, साथ ही भाषा ज्ञान के अनुरूप विचारों का आदान प्रदान कर सकेगा। किंतु सूक्ष्म प्रवेश करने पर भाषा संबंधी झंझट दूर हो जाते हैं, विचारों का आदान प्रदान चल पड़ता है, विचार सीधे मस्तिष्क के अंतराल तक पहुंचाए जा सकते हैं। उनके लिए भाषा माध्यम आवश्यक नहीं है। यातायात की व्यवस्था भी स्थूल शरीरधारी को चाहिए। पैरों के सहारे तो वह घंटे में प्रायः तीन माइल ही चल पाता है। वाहन जिस गति का होगा उसकी दौड़ भी उतनी ही रह जाएगी। एक व्यक्ति की एक जीभ होती है, उसका उच्चारण उसी से होगा। किंतु सूक्ष्म शरीर की इंद्रियों का इस प्रकार का बंधन नहीं है। उनकी देखने की, सूंघने की, बोलने की सामर्थ्य स्थूल शरीर की तुलना में अनेक गुनी हो जाती है। एक ही शरीर समय अनुसार अनेक शरीरों में भी प्रतिभासित हो सकता है। रास के समय श्री कृष्ण के अनेक शरीर गोपियों को अपने साथ सह नृत्य करते दिखते थे। कंस वध के समय तथा सीता स्वयंवर के समय उपस्थित जन समुदाय को कृष्ण और राम की विभिन्न प्रकार की आकृतियां दृष्टिगोचर हुई थीं। विराट रूप दर्शन में भगवान ने अर्जुन को, यशोदा को जो दर्शन कराया था, वह उनके सूक्ष्म एवं कारण शरीर का ही आभास था। अलंकार काव्य के रूप में उनकी व्याख्या की जाती है, सो भी किसी सीमा तक ठीक ही है। युगऋषि अगले चरण में यह स्पष्ट कर रहे हैं कि स्थूल शरीर की तरह सूक्ष्म शरीर भी हर व्यक्ति के साथ जुड़ा होता है, किंतु उनकी सामर्थ्य में बड़ा अंतर होता है। जैसे स्थूल शरीर में अपाहिजों से लेकर परम बलवान तक की अनेक श्रेणियां होती हैं, उसी तरह सूक्ष्म शरीर की सामर्थ्य की भी श्रेणियां होती हैं, जिन्हें विशिष्ट साधनाओं द्वारा भी विकसित किया जाना संभव है। यह स्थिति शरीर त्यागते ही हर किसी को उपलब्ध हो जाए यह संभव नहीं। भूत प्रेत चले तो सूक्ष्म शरीर में जाते हैं, पर वे बहुत ही अनगढ़ स्थिति में रहते हैं। मात्र संबंधित लोगों को ही अपनी आवश्यकताएं बताने भर के कुछ दृश्य कठिनाई से दिखा सकते हैं। पितर स्तर की आत्माएं उनमें कहीं अधिक सक्षम होती हैं। उनका विवेक एवं व्यवहार कहीं अधिक उदात्त होता है। इसके लिए उनका सूक्ष्म शरीरों को उच्च स्तरीय क्षमता संपन्न बनाने के लिए विशेष प्रयत्न करने पड़ते हैं। वे तपस्वी स्तर के होते हैं। सामान्य काया को सिद्ध पुरुष स्तर की बनाने के लिए अनेक साधनाएं करनी पड़ती हैं। इससे अगला क्रम कदम सूक्ष्मीकरण का है। सिद्ध पुरुष अपनी काया की सीमा में रहकर जो दिव्य क्षमता अर्जित कर सकते हैं कर लेते हैं, उसी से दूसरों की सेवा सहायता करते हैं। किंतु सूक्ष्म शरीर विकसित कर लेने वाले उन सिद्धियों के भी धनी देखे गए हैं जिन्हें योग शास्त्र में अणिमा, महिमा, लघिमा आदि कहा गया है। शरीर का हल्का भारी दृश्य अदृश्य हो जाना, यहाँ से वहाँ जा पहुँचना प्रत्यक्ष शरीर के रहते हुए संभव नहीं, क्योंकि शरीरगत परमाणुओं की संरचना ही ऐसी नहीं है जो पदार्थ विज्ञान की सीमा मर्यादा से बाहर जा सके। कोई मनुष्य हवा में नहीं उड़ सकता और न पानी पर चल सकता है। यदि ऐसा कर सका होता तो उसने वैज्ञानिकों की चुनौती अवश्य स्वीकार की होती और प्रयोगशाला में जाकर विज्ञान के प्रतिपादनों में एक नया अध्याय अवश्य ही जोड़ा जाता। किंवदंतियों के आधार पर कोई किसी से इस स्तर की सिद्धियों का बखान करने भी लगे तो उसे अत्युक्ति ही माना जाएगा। अप्रत्यक्ष को प्रमाणित किए बिना किसी की गति नहीं।
प्रश्न सूक्ष्मीकरण का है। यह एक विशेष साधना है जो स्थूल शरीर में रहते हुए भी की जा सकती है और उसे त्यागने के उपरांत भी करनी पड़ती है। दोनों ही परिस्थितियों में यह स्थिति बिना अतिरिक्त प्रयोग पुरुषार्थ के तप साधना के संभव नहीं हो सकती। इसे योग अभ्यास तपश्चर्या का अगला चरण कहना चाहिए। इसके लिए किसे क्या करना होगा, यह उसके वर्तमान स्तर एवं उच्च स्तरीय मार्गदर्शन पर निर्भर है। सबके लिए एक पाठ्यक्रम नहीं हो सकता, किंतु इतना अवश्य है कि अपनी शक्तियों का बहिरंग अपव्यय रोकना पड़ता है। अंडा जब तक पक नहीं जाता तब तक एक खोखले में बंद रहता है। इसके बाद वह इस छिलके को तोड़कर चलने फिरने और दौड़ने उड़ने लगता है। लगभग यही अभ्यास सूक्ष्मीकरण के हैं। प्राचीन काल में गुफा, सेवन, समाधि आदि का प्रयोग प्राय इसी निमित्त होता था।
युगऋषि की सूक्ष्मीकरण साधना Audio चार। यह परंपरा पुरातन है। सूक्ष्म शरीरधारियों का वर्णन और विवरण पुरातन ग्रंथों में विस्तार पूर्वक मिलता है। यक्ष और युधिष्ठिर के मध्य विग्रह और विवाद का महाभारत में विस्तार पूर्वक वर्णन है। यक्ष, गंधर्व, ब्रह्मराक्षस जैसे कई वर्ग सूक्ष्म शरीरधारियों के थे। विक्रमादित्य के साथ पाँच वीर रहते थे। शिवजी के गण वीरभद्र कहलाते थे। भूत, प्रेत, जिन्न, मसानों की एक अलग ही बिरादरी थी। अलादीन का चिराग जिन्होंने पढ़ा है, उन्हें इस समुदाय की गतिविधियों की जानकारी होगी। छाया पुरुष साधना में अपने निज के शरीर से ही एक अतिरिक्त सत्ता गढ़ ली जाती है और वे एक समर्थ अदृश्य साथी सहयोगी जैसा काम करती है। इन सूक्ष्म शरीरधारियों में अधिकांश का उल्लेख हानिकर या नैतिक दृष्टि से है ही स्तर पर हुआ है। संभव है उन दिनों अतिरिक्त विक्षुब्ध स्तर के योद्धा रणभूमि मरने के उपरांत ऐसे ही कुछ हो जाते रहे हों। उन दिनों युद्ध की मारकाट ही सर्वत्र संव्याप्त थी, पर साथ ही सूक्ष्म शरीरधारी देवर्षियों का भी कम उल्लेख नहीं है। राजर्षि और ब्रह्मर्षि तो स्थूल शरीरधारी ही होते थे, पर जिनकी गति सूक्ष्म शरीर में काम करती थी वे देवर्षि कहलाते थे। वे वायुभूत होकर विचरण करते थे, लोक लोकांतरों में जा सकते थे। जहां आवश्यकता अनुभव करते थे वहां भक्तजनों का मार्गदर्शन करने के लिए अनायास ही जा पहुंचते थे। ऋषियों में से अन्य कईयों के भी उल्लेख मिलते हैं। वे समय समय पर धैर्य देने, मार्गदर्शन करने या जहां आवश्यकता समझी है वहां पहुंचे हैं, प्रकट हुए हैं। पैरों से चलकर उन्हें जाना नहीं पड़ा है। अभी भी हिमालय के कई यात्री ऐसा विवरण सुनाते हैं कि राह भटक जाने पर कोई उन्हें साथ ले गया और उपयुक्त स्थल तक छोड़कर चला आया। कईयों में किन्हीं गुफाओं में शिखरों पर अदृश्य योगियों को दृश्य तथा दृश्य को अदृश्य होते देखा है। तिब्बत की लामाओं से ऐसी कितनी कथा गाथाएं सुनी गई हैं। थियोसोफिकल सोसाइटी की मान्यता है कि अभी भी हिमालय के ध्रुव केंद्र पर एक ऐसी मंडली है कि जो विश्व शांति में योगदान करती है।
इसे उन्होंने अदृश्य सहायक का नाम दिया है। यहाँ स्मरण रखने योग्य बात यह है कि यह देवर्षि समुदाय भी मनुष्यों का ही एक विकसित वर्ग है। योगियों, सिद्ध पुरुषों और महामानवों की तरह वह सेवा सहायता में दूसरों की अपेक्षा अधिक समर्थ पाया जाता है। पर यह मान बैठना गलती होगी कि वे सर्वसमर्थ हैं और किसी की भी मनोकामना को तत्काल पूरी कर सकते हैं या अमोघ वरदान दे सकते हैं। कर्म फल की वरिष्ठता सर्वोपरि है, उसे भगवान ही घटा या मिटा सकते हैं। मनुष्य के सामर्थ्य से वह बाहर है। जिस प्रकार बीमार की चिकित्सक विपत्तिग्रस्त की धनी सहायता कर सकता है, ठीक उसी प्रकार सूक्ष्म शरीरधारी देवर्षि भी समय समय पर सत्कर्मों के निमित्त बुलाने अथवा बिना बुलाए भी सहायता के लिए दौड़ पड़ते हैं। इसमें बहुत लाभ भी मिलता है। इतने पर भी किसी को यह नहीं मान बैठना चाहिए कि पुरुषार्थ की आवश्यकता ही नहीं रही या उनके आड़े आते ही निश्चित सफलता मिल गई। यदि ऐसा रहा होता तो लोग उन्हीं का सहारा लेकर निश्चिंत हो जाते और फिर निजी पुरुषार्थ की आवश्यकता न समझते। निजी कर्मफल आड़े आने, परिस्थितियों के बाधक होने की बात को ध्यान में ही न रखते। यह एक अच्छा उदाहरण हमारे हिमालयवासी Gurudev का है। सूक्ष्म शरीरधारी होने के कारण ही वे उस प्रकार के वातावरण में रह पाते हैं जहाँ जीवन निर्वाह के कोई साधन नहीं है। समय समय पर हमारा मार्गदर्शन और सहायता करते रहे हैं। इसका अर्थ यह नहीं है कि हमें कुछ करना ही नहीं पड़ा, कोई कठिनाई मार्ग में आई ही नहीं, कभी असफलता मिली ही नहीं। यह भी होता रहा है, पर निश्चित है कि हम एकाकी जो कर सकते थे उसकी अपेक्षा उस दिव्य सहयोग से मनोबल बहुत बड़ा चढ़ा रहा है। उचित मार्गदर्शन मिला है। कठिनाई के दिनों में धैर्य और साहस यथावत स्थिर रहा है। यह कम नहीं है। इतनी ही आशा दूसरों से करनी भी चाहिए। सब काम करके कोई और रख जाएगा, ऐसी आशंका, ऐसी आशा तो भगवान से भी नहीं करनी चाहिए। युग ऋषि के हिमालयवासी Gurudev का यह संकेत भर किया गया है उनके बारे में तथा ऋषि तक से ऋषि, युग ऋषि के प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष संबंधों के बारे में जानने के लिए युग ऋषि की जीवनी हमारी वसीयत और विरासत पढ़ी जा सकती है। भूल यही होती रही कि दैवी सहायता का नाम लेते ही लोग समझते हैं कि वह जादू की छड़ी घूमी और मनचाहा काम बन गया। ऐसे ही अतिवादी लोग क्षण भर में आस्था खो बैठते देखे गए हैं। दैवी शक्तियों से, सूक्ष्म शरीरों से हमें सामाजिक सहायता की आशा करनी चाहिए। साथ ही अपनी जिम्मेदारियां स्वतः वहन करने के लिए कटिबद्ध भी रहना चाहिए। असफलताओं और कठिनाइयों को अच्छा शिक्षक मानकर अपने कदम अधिक सावधानी से, अधिक बहादुरी के साथ उठाने की तैयारी करनी चाहिए। सूक्ष्म शरीर की शक्ति सामान्यता भी अधिक होती है। दूरदर्शन, दूरश्रवण, पूर्वाभास, विचार संप्रेषण आदि में प्रायः सूक्ष्म शरीरों की ही भूमिका रहती है। उनकी सहायता से कितनों को ही विपत्तियों से उबरने का अवसर मिला है। कईयों को ऐसी सहायता मिली है जिनके बिना उनका कार्य रुका ही पड़ा रहता। दो सच्चे मित्र मिलने से लोगों की हिम्मत कई गुना बढ़ जाती है। वैसा ही अनुभव अदृश्य सहायकों के साथ संबंध जुड़ने से भी करना चाहिए।
जिस प्रकार अपना दृश्य संसार है और उसमें दृश्य शरीर वाले जीवधारी रहते हैं, ठीक उसी प्रकार उससे जुड़ा हुआ एक अदृश्य लोक भी है। उसमें सूक्ष्म शरीरधारी निवास करते हैं। इनमें कुछ बिल्कुल साधारण, कुछ दुरात्मा और कुछ अत्यंत उच्च स्तर के होते हैं। वे मनुष्य शोक में समुचित दिलचस्पी लेते हैं, बिगड़ों को सुधारने और सुधरों को अधिक सफल बनाने में यथोचित सहायता करते रहते हैं। फिर सहयोग मांगने का प्रयोजन और मांगने वाले का स्तर उपयुक्त होने पर तो वह सहायता अच्छी तरह और भी बड़ी मात्रा में मिलती है। हमें भी यही करना है। यह सूक्ष्म शरीर की सूक्ष्म लोक की सामान्य चर्चा हुई। प्रसंग अपने आप का है। यह विषम बेला है। इसमें प्रत्यक्ष शरीर वाले प्रत्यक्ष उपाय उपचारों से जो कर सकते हैं सो तो कर ही रहे हैं, करना भी चाहिए, पर दिखता है कि उतने भर से काम चलेगा नहीं। सशक्त सूक्ष्म शरीरों को, बिगड़ों को अधिक न बिगड़ने देने के लिए अपना जोर लगाना पड़ेगा। संभालने के लिए जो प्रक्रिया चल रही है वह पर्याप्त नहीं होगी। उसे और भी अधिक सरल सफल बनाने के लिए अदृश्य सहायता की भी आवश्यकता पड़ेगी। यह सामूहिक समस्याओं के लिए भी आवश्यक होगा और व्यक्तिगत रूप से सत्प्रयोजनों में संलग्न व्यक्तित्वों को अग्रगामी यशस्वी बनाने की दृष्टि से भी उचित होगा। हमें यह काम सौंपा गया है कि उसे करने में आनाकानी कैसी। दिव्य सत्ता के संकेतों पर चिरकाल से चलते आ रहे हैं और जब तक आत्मबोध जागृत रहेगा तब तक यही स्थिति बनी रहेगी, यही गतिविधि चलेगी। यह विषम बेला है। इन दोनों दृश्य और अदृश्य क्षेत्र में जो विषाक्तता भरी हुई है उसका परिशोधन प्रयास अविलंब आवश्यक हो गया है। तो संजीवनी बूटी लाने के लिए, पर्वत उखाड़ लाने और सुषेण वैद्य की खोज में जाने के लिए जो भी करना पड़े करना ही चाहिए। यह कार्य स्थूल शरीर से बनता न देखकर सूक्ष्म शरीर को प्रसुप्त से जागृत स्थिति में लाने के लिए हमें अविलंब जुटना पड़ रहा है। टालना ही होगा तीसरा विश्व युद्ध। इन दिनों हमने अनेकानेक ऐसी गुत्थियां गूंथनी हैं जिनका इतिहास में कोई प्रमाण उदाहरण नहीं मिलता। लगभग सभी मौलिक हैं, भले ही उनका आधारभूत कारण एक ही हो। उनके समाधान के लिए मौलिक सूझबूझ और मौलिक साहस की जरूरत पड़ेगी। पुरातन उदाहरण और समाधान इस संदर्भ में अधिक काम ना आ सकेंगे। प्रस्तुत गुत्थियों में से एक एक करके इस क्रम से विचार करें कि कौन अधिक भयावह है और किसकी प्रतिक्रिया अधिक विनाशकारी हो सकती है। इस क्रम में संभावित तृतीय विश्व युद्ध की समस्या सबसे बड़ी है। पिछले दो युद्धों में अपने अपने ढंग के विशेष आयुधों का विकास हुआ था। इस बार अणुशक्ति सबसे आगे है। अणुबमों, उद्जन अर्थात हाइड्रोजन बमों की चर्चा अत्यधिक होती है। यूं उन्हीं के समानांतर रासायनिक बम भी कम घातक नहीं है और इतनी अधिक संख्या बन चुके हैं कि उनके प्रहार होने की संभावना निरंतर सामने रहती है। उनकी घातकता के संबंध में कहा जाता है कि एक बम से मॉस्को, इंग्लैंड, पेरिस आदि में से किसी का भी कुछ ही सेकंडों में सफाया हो सकता है। यदि वे लगातार एक मिनट तक चलते रहें तो फिर संसार का एक भी महत्वपूर्ण नगर जीवित नहीं बचेगा।
इसके अतिरिक्त इनके कारण जो विषाक्तता फैलेगी, उसके कारण छोटे देहातों तक भी जीवन सुरक्षित न रहेगा। हवा, पानी और खाद्य में इतना विष घुल जाएगा कि उसका आश्रय लेने वाले किसी की भी खैर न रहेगी। यदि यह बम कुछ और अधिक मात्रा में चलते रहे तो पृथ्वी खंड विखंड होकर उस चूरे के रूप में अंतरिक्ष में उड़ने लगेगी, जैसा कि मंगल और बृहस्पति के बीच में अभी कोई कचरा चक्कर काटता रहता है। पिछले युद्धों में आमने सामने लड़ने वालों की शामत आती थी। छावनियों और राहगीरों पर ही बम बरसते थे। अधिकांश युद्धरत ही मरते थे। अब की बार सीमा बंधन भी समाप्त हुआ। परमाणु बमों, रासायनिक बमों की लपेट में ऐसे वनवासी आ जा सकते हैं जिन्हें युद्ध से कुछ भी लेना देना नहीं है। विषाक्त हवा और विकिरण की चपेट से कोई भी कहीं भी रहने वाला सुरक्षित नहीं है। ऐसी दशा में समस्त संसार को युद्ध भूमि में खड़ा हुआ माना जा सकता है। इसमें लड़ने वाले, न लड़ने वाले, बाल वृद्ध, मोर्चे से सैकड़ों मील दूर रहने वालों में से भी किसी का खैर नहीं है। इस प्रकार इन पंक्तियों के पाठकों में से भी प्रत्येक के लिए उतना ही बड़ा संकट विद्यमान है जितना कि अणुबम बनाने या चलाने वालों के लिए होता है। इसकी चपेट में पृथ्वी के मानवेतर प्राणी भी आते हैं और वृक्ष वनस्पतियों का, जलाशयों का जीवन समाप्त हो जाने की पूरी पूरी आशंका है। इतने बड़े पैमाने पर कोई बचाव का प्रबंध भी संभव नहीं। ढाल छोटी सी होती है और वह शत्रु के प्रहार से मात्र सीने और सिर का कुछ भाग ही बचा सकती है। शेष अंग शत्रु की पकड़ से नहीं बचते। इस प्रकार अणुबमों की मार से खाई खंदकों के बचाव में छतरियां में कुछ सौ या हजार को बचा भी लिया जाए तो भी उससे क्या बनेगा। निकलने के बाद भी उन्हें उसी विषाक्त संसार में सांस लेनी पड़ेगी। इतने भर से उनका भी सफाया हो जाएगा। स्थिति की भयंकरता। आज का यह संकट सबसे बड़ा है। भले ही वह प्रत्यक्ष आंखों के सामने खड़ा दिखता हो और तत्काल अपनी भयंकरता के प्रमाण प्रस्तुत न करता हो, तो भी यह निश्चित है कि किसी का भी जीवन या भविष्य सुरक्षित नहीं। कोई ऐसा अधपगला स्टोर कीपर इस बारूद के भंडार में एक तीली फेंक कर, बटन दबाकर वह दृश्य उपस्थित कर सकता है जिसकी चर्चा इन पंक्तियों में की जा रही है। एक और आक्रमण हो और दूसरा चुप बैठा रहे, यह भी नहीं हो सकता। प्रश्न हल्के भारी आक्रमण का नहीं, उसका थोड़ा सा प्रयोग भी सर्वनाश कर सकता है। उससे न शत्रु पक्ष के लोग बचने वाले हैं और न मित्र पक्ष के। पिछले युद्धों में यह कठिनाई नहीं थी, उसमें प्रतिपक्षियों को मारने का ही ताना बाना बुना जाता था, पर इसमें तो वैसा भेद भी नहीं हो सकता। वायु किसी क्षेत्र में सीमित नहीं रहती। विकिरण फैलने पर उसकी परिणति समस्त क्षेत्र को ही सहनी पड़ती है, भले ही उसमें मित्र समुदाय ही क्यों ना रहता हो। समस्त विश्व के प्रत्येक घटक को अपनी विभीषिका परिधि में चपेटे हुए इस अणु युद्ध की संभावना को आज की महती समस्या माना जा सकता है एवं सर्वप्रमुख महत्व की भी। कुछ दिन पूर्व तक यह जखीरे रूस, अमेरिका के पास ही थे, पर अब वे फ्रांस, ब्रिटेन, चीन आदि के पास भी हैं। इसलिए कौन कब क्या कर बैठे इस संबंध में कुछ नहीं कहा जा सकता है। इस विस्तार से गुत्थी उलझी ही है। समाधान सोचने से पूर्व इस संकट के उत्पन्न होने और बढ़ने के कारणों पर तनिक विचार कर लें तो ठीक होगा। हिटलर हारा तो उसकी पोटली में से अणु बम का नुस्खा निकल आया।
अमेरिका ने उसे विकसित किया और जापान के विरुद्ध उसका छोटा उपयोग भी कर लिया। जापान इस बड़े आघात के लिए तैयार नहीं था, उसने आत्मसमर्पण कर दिया। बात यहीं से आरंभ होती है। हर वरिष्ठ राष्ट्र के मुंह में पानी भराया कि वह भी अपने प्रतिपक्षियों के विरुद्ध यही चाल चल सकता है और उसे देखते देखते नीचे दबा सकता है। जो कर सकते थे उन्होंने यह होड़ आरंभ कर दी और रूस एवं अमेरिका इस निर्माण में औरों से आगे निकल गए। अब प्रमुख प्रतिद्वंदिता इन्हीं दो के बीच चल रही है। इन्हीं के दो खेमे अब बन गए हैं। समाधान आसान नहीं है। असमंजस इस बात का है कि न आगे बढ़ते बन पड़ रहा है और न पीछे हटते। आगे बढ़ते चलने में अनेक समस्याएं सामने हैं। जितने बन चुके वे प्रतिपक्षी को ही नहीं, समस्त संसार को धूल में मिला देने के लिए पर्याप्त हैं। फिर और अधिक बनाकर उनका क्या किया जाए? इतने पर भी यह प्रश्न सामने है कि इस कार्य में जितने कारखाने, जितने वैज्ञानिक लगे हुए हैं, उनका क्या हो? फिर शत्रु ने कोई और भी बड़ा आयुध निकाल लिया तो पिछड़ जाने का जोखिम कौन मोल ले? बंद करने पर दूसरा पक्ष जारी रखे रहा तो अन्य प्रकार का ऐसा आयुध ढूंढ निकाला जा सकता है जिसमें अब तक निर्माण छोटा साबित हो। ऐसी दशा में प्रतिद्वंदियों का आतंक और पिछड़ जाने का भय दोनों ही ऐसे हैं जो हाथ रोकने की सलाह नहीं देते। जारी रखने में यह प्रश्न है कि अब तक जो बन चुका उसका क्या होगा? इस कार्य पर जो असाधारण लागत लग रही है वह कब तक लगती रहेगी? फिर प्रयोग में दस पांच आयुध ही आने के उपरांत जो बचेंगे उन्हें कहाँ रखा जाएगा? वे विकिरण फैलाते हैं और अंत में कहीं ना समापन के लिए जगह मांगते हैं। इन भट्टियों में से निकली हुई राख कितनी भयानक होती है, यह भी किसी से छिपा नहीं है। निर्माण जारी रखने पर न केवल विनिर्मित निर्माण का वरन राख का भी सवाल है, जो उससे अधिक पेचीदा है। इन कारणों को देखते हुए लाभ इसमें है कि जापान जैसा प्रयोग कोई एक किसी दूसरे के विरुद्ध कर ले और तत्काल लाभ उठा ले, पर ऐसा कर सकना वर्तमान परिस्थितियों में संभव नहीं रहा। जापान के पास बदला लेने के साधन नहीं थे, पर आज तो कोई भी बदला ले सकता है। चीन, ईरान और इसराइल जैसे वैज्ञानिक प्रगति में पिछड़े समझे जाने वाले देश भी बदला लेने की स्थिति में हैं। फिर कोई किसी की सहायता पर भी तो आ सकता है। यही वह असमंजस जिसके कारण प्रहार करने की हिम्मत भी नहीं पड़ती और पीछे हटने की जोखिम भी उठाए नहीं उठती। इस निर्माण कार्य में जो कारखाने और वैज्ञानिक विपुल पूंजी अपने पेट में समाये बैठे हैं, उन सब का क्या होगा? आक्रमण से पूर्व अब बचाव का प्रश्न और अहम है। अपनी ओर से हाथ खींचे तो सामने वाला भी वैसा करेगा, इसका कोई भरोसा नहीं। जारी रखा जाए तो कैसे, कब तक? अभी कितनी और पूंजी इस गोरख धंधे में लगानी पड़ेगी, वह आएगी कहाँ से? आत्मरक्षा को महत्व देने वाली समर नीति समझौतों की चर्चा की इजाजत नहीं देती। पुरानी बात अलग थी, जब आन बान ही सब कुछ थी। अब मूछें मरोड़ने और तत्काल उन्हें नीची कर लेने में किसी को संकोच नहीं लगता। ऐसी दशा में पहला होना भी कठिन है और हाथ रुकना भी उससे कठिन। क्रम यही चलता रहा तो इस जखीरे का, उस कचरे कूड़े का, उसमें लगे साधनों का क्या होगा? यह प्रश्न ऐसे हैं जिनके उत्तर सरल नहीं हैं। जापान का उदाहरण देखकर जो कल्पनाएं की गई थीं वे हजारों मील दूर गईं।
कोई भी राज हड़पना चाहता हो सो बात भी नहीं है। कभी प्रजातंत्र और साम्यवाद का नशा जोरों पर था, अपने मत का संसार बना लेने की झक कभी भी, इसलिए जिहाद बोल देने का भी जोश था। अब वह ठंडा पड़ गया। अब प्रजातंत्र, राजतंत्र, साम्यवाद की मिलीजुली खिचड़ी पक रही है और सभी के मस्तिष्क राष्ट्रवादी संकीर्णता पर आकर अवरुद्ध हो गए हैं। अपने यहाँ कोई किसी सिद्धांत का पालन करे, दूसरे देशों में उसे चलना ही चाहिए, इसकी किसी को आग्रह नहीं। ऐसी दशा में शासन पद्धति अपने हिसाब से बनाने के लिए कोई बाहरी देशों में जाकर युद्ध जैसी जोखिम उठाने को तैयार नहीं। शीत युद्ध में गुपचुप सहायता इस या उस पक्ष की करता रहे, यह बात दूसरी है। यह समस्त परिस्थितियां यह बताती हैं कि न महायुद्ध छिड़ना सरल है और न उससे हाथ खींचना। स्थिति को यथावत बनाए रखना इतना खर्चीला है कि वह भी लंबे समय तक इसी प्रकार चलते रहने नहीं दिया जा सकता। आखिरकार देने वाले भी इतना बोझ कब तक वहन करेंगे। जापान पर हमले के दिनों में सभी को यह प्रक्रिया बहुत लाभदायी लगी थी, पर अब वैसी बात नहीं रही। सभी पक्ष पीछे हटना चाहते हैं। जो अपने हाथ हैं उसे बचाए रखने में ही खुशी देखते हैं। आक्रमण का जोश ठंडा पड़ना पड़ता जाता है, पर प्रतिपक्ष के प्रति अविश्वास और भय का भाव इतना अधिक बढ़ा हुआ है कि कोई निर्णय करते नहीं बन पड़ता। अब वायदों का कोई भी तो मूल्य नहीं रह गया है।